हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो दोस्तों, एनटीपीसी का एग्जाम जैसे कि आप लोगों को पता है कि 28 दिसंबर से स्टार्ट होने वाला है और आप लोगों ने अपना जो एग्ज़ाम सिटी है और ड्यूरेशन है, किस डेट में आपका एग्जामिनेशन होने वाला है, तो वो सारा कुछ आपने देख लिया होगा। बहुत लोगों ने शायद अपना ई कॉल लेटर भी डाउनलोड कर लिया होगा ऑफिशियल वेबसाइट से, ठीक है। तो दोस्तों, अभी Railway ने एनटीपीसी में एग्ज़ाम होने वाली है थोड़े दिनों में, और आप लोगों को पता है दोस्तों दोस्तों कि लगभग एक साल से जो कोरोना का कहर है वो लगातार बरकरार है। अभी दोस्तों केसेस आ रहे हैं, हालांकि पहले से थोड़ा कम है, लेकिन केसेस आ रही है। लेकिन दोस्तों Railway पूरी तरह से सतर्क है, वो बिल्कुल नहीं चाहता कि किसी भी कैंडिडेट को एग्ज़ाम के क्रम में कोरोना वायरस हो जाए। तो दोस्तों इसके अंतर्गत कुछ गाइडलाइंस, कुछ दिशा निर्देश जारी किए गए हैं जो कि आरआरबी के द्वारा ही जारी किए गए हैं। और दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे कि वो क्या-क्या गाइडलाइन है जो आरआरबी ने अपने एक वीडियो के द्वारा जारी किया है। तो दोस्तों वीडियो में सारा कुछ बताया गया है, पूरे दिशा निर्देश कि ये आपको बिल्कुल फॉलो करने हैं दोस्तों एग्जामिनेशन में, और अगर आप फॉलो नहीं कीजिएगा तो हो सकता है कि आपको एग्जाम से बाहर निकाल दिया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को दिखाने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, Share कर दीजिएगा, और अगर हम, आप हमारे चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि Railway भर्ती की पल पल की अपडेट्स दोस्तों सबसे पहले हमारे चैनल पे उपलब्ध कराई जाती है। तो चलिए दोस्तों, Railway के द्वारा जो जारी किया गया वीडियो उसको हम देख लेते हैं अच्छी तरह से, और वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा दोस्तों, तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। याद रखिएगा, कोई भी जानकारी अगर आप, आपको अधूरी या फिर छुटी हुई मिली तो हो सकता है इसका खामियाजा आपको एग्जाम में उठाना पड़ सकता है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है वीडियो, और ये दोस्तों Railway के द्वारा ही जारी किया गया है एनिमेशन के थ्रू। तो चलिए दोस्तों डायरेक्टली आपको उस वीडियो को दिखा देते हैं।
Railway भर्ती बोर्ड के परीक्षा वाले दिन से संबंधित वीडियो में आपका स्वागत है। ए आई आई कोरोना वायरस महामारी वैश्विक रूप से बढ़ रही है, जिस कारण हर प्रकार की परीक्षा की प्रक्रिया को उचित और सुरक्षित बनाना जरूरी है। इसमें कोरोना वायरस को ध्यान में रखते हुए उचित एहतियात बरतना भी आवश्यक है। इससे परीक्षार्थी जो परीक्षा दे रहा है और स्टाफ जो परीक्षा आयोजित करवा रहा है, दोनों की सुरक्षा पर ध्यान दिया जा सकेगा, जो नई प्रक्रिया न्यू नॉर्मल के लिए सहायक होंगी और इससे आने वाले दिनों में असेसमेंट्स को सफल करने में मदद मिलेगी।
परीक्षा केंद्रों पर यह सुनिश्चित करना ज़रूरी है कि जहाँ भी ज़रूरी हो स्पर्श मुक्त प्रक्रियाओं का उपयोग करके परीक्षा प्रक्रिया में शामिल सभी कार्यकर्ताओं और परीक्षार्थियों के लिए सुरक्षित वातावरण प्रदान करें। मौजूदा प्रक्रियाओं और नियंत्रणों के साथ सामाजिक दूरी का पालन करें। सामाजिक दूरी यानी सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करें। सरकार द्वारा जारी निर्देशों और प्रक्रियाओं का पालन करें। नमस्ते, मेरा नाम निशा है। यहाँ मैं आपको परीक्षा से पहले, परीक्षा के दौरान और परीक्षा के बाद के आवश्यक निर्देशों के बारे में बेहतर जानकारी देने के लिए आई हूँ। वर्तमान वैश्विक परिदृश्य को ध्यान में रखते हुए नए सुरक्षा उपायों को परीक्षा वाले दिन हर जगह पर लागू किया जाएगा। इसे तीन चरणों में वर्गीकृत किया गया है। परीक्षार्थी के प्रवेश के दौरान, परीक्षा के दौरान, परीक्षार्थी के परीक्षा के बाद बाहर जाने के दौरान। दिशा निर्देशों को देखें। परीक्षार्थी के प्रवेश के समय से। परीक्षार्थी के प्रवेश के समय सामाजिक दूरी बनाए रखें। परीक्षार्थी को एक दूसरे से सुरक्षित दूरी बनाए रखना है। परीक्षार्थी को पूरे समय फेस मास्क पहनकर रखना है और परीक्षा स्थल के अंदर थूकना नहीं है। परीक्षा स्थल पर भीड़ न हो और सामाजिक दूरी बनी रहे, इसके लिए आपको चाहिए कि ई कॉल लेटर पर दिए गए टाइम स्लॉट में आप परीक्षा केंद्र पर पहुंच जाएं। नोट: परीक्षार्थी को चाहिए कि वो परीक्षा स्थल के लिए निकलने से पहले ई कॉल लेटर को अच्छे से पढ़ ले।
आपको परीक्षा करवाने वाले अधिकारी के दिशा निर्देशों का पालन करना है और प्रवेश द्वार पर बने फ्लोर मार्क्स पर खड़े होना है। आपकी चेकिंग सिक्योरिटी स्टाफ द्वारा H H M D device extender की मदद से ली जाएगी। आपका तापमान प्रवेश द्वार पर थर्मोगन्स की मदद से चेक किया जाएगा। नोट: परीक्षार्थी जिनका तापमान स्वीकार्यता सीमा के अंदर होगा, उन्हें परीक्षा केंद्र के अंदर जाने दिया जाएगा। परीक्षार्थी जिनको कोविड है, उन्हें परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। बार कोड गन्स का उपयोग प्रवेश द्वार पर ई कॉल लेटर को चेक करने के लिए किया जाएगा और इसके बाद आपको आपकी संबंधित लैब्स के बारे में जानकारी दी जाएगी। सभी परीक्षार्थी को अपनी परीक्षा से जुड़े दस्तावेज, e call letter, COVID nineteen self disclosure form और ओरिजिनल फोटो आईडी के साथ खुद का फेस मास्क लाना होगा। इसके अलावा कोई भी दूसरा सामान परीक्षा केंद्र के अंदर ले जाने की अनुमति नहीं है। नोट: फोटो आईडी में जन्म की तारीख का होना आवश्यक है। बिना जन्म की तारीख वाला फोटो आईडी मान्य नहीं है। प्रवेश के समय, बाहर जाते समय और सामान्य क्षेत्र में सैनिटाइजर को उपलब्ध कराया जाएगा। परीक्षा के दौरान एक बार आप परीक्षा केंद्र में प्रवेश कर लेते हैं, तब परीक्षा करवाने वाले स्टाफ सुरक्षित दूरी पर रहते हुए आपका e call letter, original ID proof के साथ COVID nineteen self disclosure form check करेंगे।
इसके बाद जैसे ही आप परीक्षा लैब में जाएंगे, आपका ई कॉल लेटर और वैध ओरिजिनल आईडी प्रूफ परीक्षा स्टाफ द्वारा सुरक्षित दूरी पर रहकर चेक किया जाएगा। परीक्षा लैब में जाने के बाद आपको फोटोग्राफ और बायोमेट्रिक कैप्चर से संबंधित रजिस्ट्रेशन डेस्क के लिए गाइड किया जाएगा। फोटो खिंचवाने की प्रक्रिया के लिए आपको मास्क निकालना होगा। सीधे खड़े होकर वेबकैम के सामने आंख की लेवल मेंटेन करनी होगी, जिससे क्लियर फोटो आ सके। बायोमेट्रिक कैप्चर प्रक्रिया के दौरान आपको सैनिटाइज़र से हाथ सैनिटाइज करने के लिए कहा जाएगा और बाएं हाथ के अंगूठे का निशान के लिए बाएं हाथ के अंगूठे को बायोमेट्रिक डिवाइस पर रखने के लिए कहा जाएगा। परीक्षा से पहले आपकी सीटों को सैनिटाइज किया जाएगा। एक बार जब आप अपना रजिस्ट्रेशन पूरा कर लेते हैं तो परीक्षा स्टाफ आपको सामाजिक दूरी नियम का पालन कराते हुए आपको दिए गए कंप्यूटर सिस्टम नंबर पर मार्गदर्शन करेगा। आपको रफ शीट्स और एक बॉल पॉइंट पेन दिया जाएगा, जो कि आपकी डेस्क पर परीक्षा शुरू होने से पहले रख दिया जाएगा। आपको सुरक्षित दूरी पर बैठना है, मतलब परीक्षा के समय आपको बैठने की वैकल्पिक व्यवस्था के अनुसार बैठना है। एक स्टाफ सैनिटाइजर और इंक पैड को हर परीक्षार्थी के पास ले जाएगा और परीक्षार्थी के डेस्क पर रखे ई कॉल लेटर पर थंब इम्प्रेशन के लिए पूछेगा। परीक्षा लैब में आप लगातार सीसीटीवी की निगरानी में होंगे। परीक्षा के दौरान किसी भी प्रकार की अनुचित तरीके से मदद करने या मदद लेने पर आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा।
Calculator, Bluetooth device, cellphone, pager, घड़ियाँ, धातु की वस्तुएं जिनमें आभूषण, चूड़ी, बेल्ट, कंगन आदि शामिल हैं, का उपयोग परीक्षा लैब के अंदर पूर्णतया प्रतिबंधित है। परीक्षा के दौरान आपकी फोटोग्राफ और बायोमेट्रिक को कैप्चर किया जाएगा और एक बार फिर से वेरीफाई किया जाएगा। अगर बायो ब्रेक के लिए जाते हैं तब भी बायोमेट्रिक कैप्चर किया जाएगा। परीक्षा के बाद परीक्षार्थी के बाहर जाने के दौरान शिफ्ट पूरी होने पर आपको सख्ती से व्यवस्थित तरीके से बाहर जाना है। नोट: आपको परीक्षा लैब से तब ही बाहर आने दिया जाएगा जब परीक्षा स्टाफ यह सुनिश्चित न करें कि आप जा सकते हैं। कृपया सुनिश्चित कर लें कि कोई भी सामान, face mask, e call letter, अभ्यर्थी फाइल और ओरिजिनल आईडी प्रूफ छूट न गया हो। भीड़ न करते हुए अपेक्षित दूरी बनाए रखें। परीक्षा केंद्र पर अनावश्यक बातें न करें। परीक्षा स्टाफ बाहर जाने वाले रास्ते पर आपके सही मूवमेंट के लिए मौजूद रहेंगे। शुभकामनाएं।